नमस्कार दोस्तों, मैं हूं लोकेंद्र और CRIME TAK का डेढ़ बजे का जो यूट्यूब का लाइव है उसमें आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज का जो ये लाइव है वो रिकॉर्डेड है और क्योंकि कोरोना के जो मामले हैं वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं देश के अंदर, तो हम लोगों को भी अपना जो शेड्यूल है उसमें कुछ परिवर्तन करने पड़े हैं। जैसे पहले मैं और सुप्रतिम भाई दोपहर डेढ़ बजे आपसे लाइव मुखातिब हुआ करते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब हम, हम हमारे जो डेढ़ बजे का भी शो है वो रिकॉर्डेड रहता है। तो कोरोना की वजह से सारे इंतज़ाम किए जा रहे हैं ताकि कंपनी में जितने भी लोग काम करते हैं वो कोरोना से महफूज रहें। तो ये एक अच्छा कदम है हमारी कंपनी की तरफ से, ताकि कोई भी दफ्तर में जो लोग काम करते हैं वो कोरोना से प्रभावित ना हो। तो आज की जो कहानी है, आज की जो वारदात है वो ग्रेटर ग्रेटर नोएडा की है। ग्रेटर नोएडा में <clears throat> ये बात है एक और दो मई की दरमियानी रात 2014 की। ग्रेटर नोएडा की जो फायर ब्रिगेड है उसको एक कॉल मिलती है करीबन बारह एक बजे के आसपास कि एक कार में, एक शेवरले एवियो कार में आग लग गई है। ग्रेटर नोएडा का जो पाई सेक्टर है वहाँ पे ये कार जो है वो जली हुई हालत में मिली है और कार के अंदर एक ड्राइविंग सीट पे एक लाश भी है जो जो भी जो काफ़ी बुरी तरह से जल गई है। पुलिस मौके पे पहुंचती है और देखती है तो वहाँ पे बाकी में एक जली हुई कार मिलती है और साथ में उसी कार के अंदर एक लाश भी मिलती है और जो लाश मिलती है वो ड्राइविंग सीट पे मिलती है। तो अंदाज़ा उसको देखकर पुलिस ये लगाती है कि शायद कार में कोई मैकेनिकल फॉल्ट हुआ है जिसकी वजह से ये जो चलती हुई कार में आग लग गई और जो ड्राइवर था वो वक्त रहते कार से बाहर नहीं निकल पाया और उसकी भी इस हादसे में जलकर मौत हो गई। पुलिस को ड्राइवर की तो पहचान नहीं कर पाती क्योंकि जो लाश थी वो बहुत बुरी तरीके से जल चुकी थी, लेकिन कार की जो नंबर प्लेट थी और चेसिस नंबर था और इंजन नंबर था उसको पुलिस लेती है और पता करती है कि आखिर कार जो है वो किसके नाम पे रजिस्टर्ड है। तो पुलिस को मालूम चलता है कि ये जो कार है वो अल्फ़ा टू के रहने वाले चंद्रमोहन शर्मा, उनके नाम पे ये कार रजिस्टर्ड है। और चंद्रमोहन शर्मा ग्रेटर नोएडा में ही होंडा की फैक्ट्री है उसमें काम किया करते थे। एक एक वर्कर की तरह से तो पहचान थी कि वो एक होंडा फैक्ट्री में काम करते थे, लेकिन चंद्रमोहन शर्मा की एक अलग पहचान और थी। वो जो आम आदमी पार्टी है जो 2014 में शायद नई पार्टी थी, अब तो थोड़ी बहुत पुरानी हो गई है, तो वो उसके मेंबर थे और उन्होंने चंद्रमोहन शर्मा जो थे उन्होंने कई सारे जो भ्रष्टाचार हो रहे थे ग्रेटर नोएडा में, ख़ास तौर पे जो लैंड ग्रैबिंग हो रही हो रही थी, जो लैंड माफिया था, उसके ख़िलाफ़ काफ़ी आवाज़ उठाई थी और इस भी इसकी वजह से उनके ऊपर कई बार हमला भी हुए थे, जिसकी शिकायत उन्होंने पुलिस को की थी। तो उनको पुलिस को पता चला कि कार चंद्रमोहन शर्मा की है और पुलिस ने परिवार को भी इत्तला दी। हालांकि परिवार जो था वो रात से ही चंद्रमोहन शर्मा को ढूंढ रहा था, क्योंकि नॉर्मली ये होता था कि चंद्रमोहन शर्मा की जो शिफ्ट होती थी उसके हिसाब से वो रात को करीबन 11-12 बजे तक अपने घर लौट आते थे, लेकिन एक मई की रात को वो घर नहीं लौटे तो घर वालों की भी चिंता हुई और उन्होंने चंद्रमोहन शर्मा के मोबाइल पर काफ़ी फ़ोन करने शुरू किए, लेकिन उनका जो मोबाइल था वो स्विच ऑफ था। तो ऐसे में घर वालों ने पुलिस को इत्तला दी और जब पुलिस को ये जली हुई कार और कार के अंदर से एक लाश मिली तो पुलिस ने परिवार को बताया कि इस तर, इस तरीके से एक कार मिली है जो चंद्रमोहन शर्मा के नाम पर और उसी में से एक लाश भी मिली है जो अंदाज़न चंद्रमोहन शर्मा की है। परिवार पहुंचता है मौके पर, कार को देखता है, वो पहचान कर लेता है कि ये कार चंद्रमोहन शर्मा की है। लाश को देखता है, लेकिन लाश काफ़ी बुरी तरह से जल चुकी थी, तो लेकिन कदकाठी के हिसाब से देखता है तो उनको लगता है कि शायद ये लाश चंद्रमोहन शर्मा की है। लेकिन परिवार ये मानने के लिए तैयार नहीं होता है कि ये जो चंद्रमोहन शर्मा की मौत हुई है वो किसी हादसे में हुई है। उनको लगता है कि हो ना हो इस पूरे हादसे के पीछे साजिश है और चंद्रमोहन शर्मा का कत्ल किया गया है और उसके बाद इस पूरे कत्ल की वारदात को हादसे का मेकअप करने की कोशिश की गई है। पुलिस हालांकि कन्विंस थी कि मामला हादसे का ही लग रहा है कि एक्सीडेंटल डेथ हुई है या गाड़ी में आग लग गई उसकी वजह से चंद्रमोहन शर्मा की मौत हो गई। हालांकि पुलिस जो लाश थी उसको पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है और उसके बाद घर वालों को सौंप देती है लाश। घर वाले भी अपना अंतिम संस्कार कर देते हैं और मामला जो है वो आया गया हो जाता है। परिवार काफ़ी सवाल उठाता है, प्रेस वाले भी उसको कवर करते हैं कई दिन तक, लेकिन मामला हल्के हल्के पूरा ढीला पड़ता जाता है और पुलिस की इन्वेस्टिगेशन भी कहीं ना कहीं आके ढीली पड़ जाती है और वो फिर आगे ज़्यादा तफ्तीश करते नहीं हैं। इसी बीच ग्रेटर नोएडा के एक दूसरे थाने में सात जून को एक परिवार पहुंचता है और वो बताता है कि हमारी एक बेटी थी जो छः जून से ही घर से गायब है और वो छः जून से ही घर पे नहीं आई। तो सात जून को परिवार पहुंचता है और गुमशुदगी की रिपोर्ट वो थाने में दर्ज करवाता है। पुलिस रिपोर्ट दर्ज कर लेती है, लेकिन आप जानते हैं कि पुलिस की तफ्तीश जो रहती है ख़ास तौर पे यूपी पुलिस की थोड़ी ढीली ढीली ढिलाई रहती है। पहले तो वो परिवार को कहते हैं कि आप थोड़े दिन इंतज़ार करिए और हो सकता है कि आपकी बेटी कहीं गई हो तो लौट आए। तो परिवार भी अपने स्तर पे जितनी छानबीन कर सकता था, जितना भी ढूंढ सकता था, ढूंढा परिवार ने काफ़ी, लेकिन लड़की जो थी उसका कुछ पता नहीं चला। ऐसे ही पूरा, क्योंकि छः जून को ये लड़की गायब हुई थी तो ये जून का पूरा महीना ऐसे ही निकल जाता है। फिर जुलाई में भी खा, परिवार जाता है पुलिस के पास, पुलिस कहती है कि हम लोग तफ्तीश कर रहे हैं, पकड़ लेंगे, ढूंढ लाएंगे, ऐसे करके वो फिर उनको एक तरीके से टहला देते हैं, टरका देते हैं थाने से। अचानक अगस्त में 9 अगस्त को ये जो लड़की थी इसके परिवार के पास फ़ोन आता है कि आपकी जो लड़की गायब हुई थी वो बेंगलोर के पास तिरुपति बालाजी में देखी गई है और आप यहाँ पर आओ और उसको ले जाओ। तो जब 9 अगस्त को 9 अगस्त 2014 को पुलिस के परिवार के पास फ़ोन आता है तो परिवार को लगता है कि कोई ना कोई ऐसे ही मजाक कर रहा है और वो बहुत ज़्यादा ध्यान देते नहीं है इस पूरे फ़ोन कॉल पे। लेकिन अचानक फिर 12 तारीख को 12 अगस्त को एक बार फिर फ़ोन आता है परिवार के पास और परिवार को जो फ़ोन करने वाला शख्स है वो वही बात दोहराता है कि मैंने आपकी बेटी को यहाँ पे तिरुपति बालाजी में देखा है और आप आइए और उसको लेके चले जाइए। परिवार एक बार फिर अनदेखा कर देता है मामले को और वो ध्यान नहीं देता, उनको लगता है कि कोई मजाक कर रहा है। फिर तेरह अगस्त को, यानी बारह अगस्त के अगले दिन तेरह अगस्त को फिर एक बार फिर फ़ोन आता है और फिर वही शख्स, वही क्योंकि नौ अगस्त को फ़ोन आया था, बारह अगस्त को फ़ोन आया और तेरह अगस्त को फ़ोन आया, तो आवाज़ जो थी वो जानी पहचानी सी थी, यानी नौ तारीख को जिसने फ़ोन किया था उसी ने बारह और तेरह को किया था, अलग-अलग शख्स की आवाज़ नहीं थी। तो तेरह तारीख को भी फ़ोन आता है और वो जो फ़ोन करने वाला शख्स होता है वो यही बात दोहराता है कि मैंने आपकी बेटी को तिरुपति बालाजी में देखा है और आप आइए और उसको यहाँ से लेकर चले जाइए। अब घर वालों का माथा ठनकता है क्योंकि तीन-तीन बार फ़ोन आ गए और उनको लगता है कि तीन-तीन बार तो कोई मजाक नहीं करेगा और वो बता भी रहा है कि इस कदकाठी की लड़की है और ये भी बताता है कि मैंने कहीं पे उसका फ़ोटो देखा था गुमशुदा में और फिर मैंने जब उसे तिरुपति बालाजी में देखा तो इस वजह से मैं आपको फ़ोन कर रहा हूँ। तो अब परिवार पुलिस के पास पहुँचता है और पुलिस को बताता है कि इस इस तरीके से हमारे पास ये फ़ोन कॉल आ रही है और उसमें बताया जा रहा है कि आपकी जो बेटी है वो तिरुपति बालाजी में और आप वहाँ से यहाँ वहाँ पर जाकर उसको अपने साथ लेकर आ सकते हैं। पुलिस परिवार से वो फ़ोन नंबर लेती है जिनसे कॉल आए थे। तीनों जो कॉल थे वो उसका पुलिस पता लगाती है। तो पुलिस को मालूम चलता है कि ये जो तीनों कॉल थे वो बेंगलोर से किए गए थे, लेकिन ख़ास तौर पे ये बात, ख़ास बात ये थी कि तीनों जो फ़ोन कॉल किए गए थे वो पीसीओ से किए गए थे और वो भी एक पीसीओ से नहीं, अलग-अलग पीसीओ से किए गए थे। तो पुलिस की टीम जब पीसीओ ओनर से बात करती है तो बताती है कि बेंगलोर के इस इलाके से, कोलार इलाके से फ़ोन किए गए। तो ग्रेटर नोएडा के जो आला अधिकारी होते हैं वो एक टीम तैयार करते हैं और वो जो टीम होती है वो बेंगलोर के लिए रवाना हो जाती है। टीम जब बेंगलोर पहुंचती है तो वो सीधे उन पीसीओस पर जाते हैं जहाँ से फ़ोन कॉल किए गए थे। साथ में पीसीओ के आसपास जो लगे सीसीटीवी कैमरे हैं उनका भी वो फुटेज निकालने की निकालते हैं और तीनों जो पीसीओस थे उसके आसपास लकीली पुलिस को सीसीटीवी फुटेज मिला और तीनों सीसी सीसीटीवी फुटेज में एक ही शख्स जो था वो नज़र आ, आ रहा था। ख़ास बात ये थी कि जो शख्स तीन बार पुलिस को सीसीटीवी फुटेज में दिखा उसने होंडा होंडा मोटर जो है जो स्कूटर्स वगैरह बनाती है उसकी यूनिफॉर्म पहन रखी थी। पुलिस ने पता किया आसपास के लोगों से तो ये भी मालूम चला कि ये कोलार इलाका है, इसमें नरसापुर इंडस्ट्रियल एरिया है, यहाँ पे एक होंडा की फैक्ट्री है। तो पुलिस की जो टीम थी वो होंडा की फैक्ट्री पहुँचती है और वो अपने साथ सीसीटीवी फुटेज से कुछ ग्रैप्स निकाल के लाती है और वहाँ पे होंडा की फैक्ट्री पहुँचकर ये लोग अपना बताते हैं कि वो ग्रैप्स दिखाते हैं वहाँ के स्टाफ को। स्टाफ ग्रैप्स देखता है और कदकाठी और यूनिफॉर्म वगैरह देख के वो कुछ लोगों को बुलाता है, मतलब कि जहाँ पे एम्प्लॉयज़ जो काम कर रहे होते हैं उन लोगों को बुलाता है। तो पुलिस कई सारे जो एम्प्लॉयज़ थे जो उस तरीके से उस ग्रैब में दिख रहे थे, उस तरीके के कदकाठी के, उस तरीके के शक्ल मोहरों के जो एम्प्लॉयज़ थे उनसे बातचीत करती है। लेकिन उसमें से भी पुलिस रिफाइंड करती है और उनमें से आखिर में पुलिस एक जो शख्स होता है उसके ऊपर कंसंट्रेट करती है। पुलिस उससे पूछताछ करती है तो ये जो शख्स था जो ग्रैब जो पुलिस को मिला था सीसीटीवी फुटेज का, वो बिल्कुल वैसा ही दिख रहा था। तो पुलिस ने जब पूछताछ की तो उसने बताया कि उसका नाम नितिन शर्मा है। नितिन शर्मा है और वो हरियाणा का रहने वाला है और करीबन दो तीन महीने से यहाँ पे जो होंडा की फैक्ट्री है बेंगलोर में वहाँ पर काम कर रहा है। पुलिस सरसरी तौर पे सरसरी तौर पे नितिन शर्मा को देखती है, लेकिन पुलिस को अचानक एक झटका तब लगता है जब वो नितिन शर्मा का हाथ देखती है। पुलिस देखती है कि उस नितिन शर्मा जो है उसके हाथ पे एक टैटू बना हुआ है और उस टैटू पे चंद्रमोहन, सविता और बंटी ये तीन नाम लिखे हुए हैं। अब पुलिस का माथा ठनकता है और पुलिस को लगता है कि कहीं ये वही चंद्रमोहन तो नहीं है। तो इस बीच में पुलिस जो चंद्रमोहन शर्मा जिसकी तथाकथित तौर पे मौत हुई थी उसकी फ़ोटोग्राफी वो मंगा लेते हैं। उससे पूछताछ करते हैं चंद्रमोहन जो नितिन शर्मा था तो नितिन शर्मा उस पुलिस की टीम को अपने जो कमरा है, जो एकोमोडेशन है, वहाँ पर लेके जाता है और वहाँ से पुलिस उस लड़की को बरामद करती है जो 6 जून को ग्रेटर नोएडा से गायब हुई थी। अब पुलिस की टीम दोनों को लेके ग्रेटर नोएडा वापस लौट आ जाती है। वो जो नितिन शर्मा है उसको और जो लड़की जो बरामद हुई थी उसको भी लेके पुलिस की टीम ग्रेटर नोएडा पहुंचती है। अब पुलिस नितिन शर्मा से पूछताछ करना शुरू करती है तो नितिन शर्मा पहले तो पुलिस को उलझाने की कोशिश करता है, घुमाने की कोशिश करता है, लेकिन जब टैटू और बाकी सारी चीज़ों के बारे में पूछा जाता है तो वो अपनी असली आइडेंटिटी बताता है। ये नितिन शर्मा वो चंद्रमोहन शर्मा है जिसकी लाश एक और दो मई की दरमियानी रात पुलिस को एक कार से मिली थी और घर वालों ने भी उस लाश की पहचान बतौर चंद्रमोहन शर्मा की थी। पुलिस को बहुत बड़ा झटका लगता है कि कि जो बंदा मर चुका है वो अचानक कैसे आ, सामने आ गया। और दूसरी बात ये पहली ये भी थी कि अगर ये ज़िंदा है तो जो उस कार में जो लाश मिली थी वो किसकी थी। तो अब पुलिस चंद्रमोहन शर्मा से कड़ाई से पूछताछ करती है तो वो पूरी कहानी बताना शुरू करता है। वो बताता है कि वो ग्रेटर नोएडा की होंडा फैक्ट्री में काम करता था और उसकी उम्र अड़तीस साल है। उसका शादीशुदा है, जो पत्नी है उसका नाम सविता है और उसके बच्चे भी हैं। और ये भी बताता है कि वो काफ़ी अन्ना आंदोलन, आप पार्टी और इसके अलावा जो इंडिया अगेंस्ट करप्शन इस तरीके की जो एक मूवमेंट था उससे भी जुड़ा हुआ था और काफ़ी सक्रिय था राजनीतिक तौर पे कहा जाना चाहिए। वो ये बताता कि वो अपनी शादी से खुश नहीं था और वो चाहता था कि ये जो लड़की है जो छः जून को गायब हुई थी, जिसकी उम्र 25 साल थी, उसके संग इसका अफेयर था और दोनों एक दूसरे को चाहते थे। तो लेकिन क्योंकि चंद्रमोहन शर्मा अपने पत्नी को डिवोर्स दे नहीं सकता था तो उसको लगता था कि किस तरीके से आ, कुछ ऐसा प्लान किया जाए कि पत्नी को भी परेशानी ना हो, बच्चों का जो जीवन है वो भी अच्छी तरीके से आगे चले और वो खुद भी ऐश मौज से रह ले, यानी कि जो उसकी इच्छा है उस लड़की के साथ रहने की वो पूरी हो जाए। तो ये जो प्लानिंग थी, ये जो कहा जाना चाहिए जो दिमाग में जो साजिश का जो कीड़ा था वो काफ़ी दिनों से चंद्रमोहन शर्मा के दिमाग में कुलबुला रहा था। तो काफ़ी सोचता है और उसके बाद वो ग्रेटर नोएडा में ही ऐसे लोगों की तलाश में निकलता है कि जो जिनका कोई पूछने वाला ना हो, लावारिस हों या मेंटली अनस्टेबल हों, इस तरीके के लोगों की वो तलाश करता है। उसकी तलाश पूरी हो जाती है, उसको एक शख्स मिलता है जो मेंटली अनस्टेबल था और कदकाठी भी लगभग चंद्रमोहन शर्मा जैसी थी। अब पहले तो चंद्रमोहन शर्मा ने जो प्लान किया था उसके लिए उसे एक शख्स, एक, एक आदमी को ढूंढना था जिसकी कोई पहचान ना हो, जो लावारिस हो, जिसको पूछने वाला कोई ना हो, जो अगर कहीं गायब भी हो जाए तो कोई भी उसके उसके बारे में कोई पूछताछ ना हो, कोई तफ्तीश ना हो। तो ऐसा शख्स तो चंद्रमोहन शर्मा ने ढूंढ लिया था, लेकिन उसको अपनी साजिश में शामिल करने के लिए एक बंदा और चाहिए था। तो ये बंदा, बंदे की जो तलाश थी वो ख़त्म हुई उसी के साले पे, यानी उसकी जो पत्नी थी सविता, उसके भाई जिसका नाम विदेश बताया जा रहा है, उस पे जाके ये तलाश ख़त्म हुई। उसने अपनी प्लानिंग के बारे में विदेश को बताया और उसने बताया कि इस इस तरीके से अगर मैं मर जाता हूँ नौकरी पे रहते हुए तो मेरी जो पत्नी है उसको एक तो मेरी जगह पे नौकरी मिल जाएगी और इसके अलावा नौकरी मिलने के अलावा छत्तीस लाख रुपए जो है कंपनी की तरफ से बीमे, बीमा जो है इंश्योरेंस की जो रकम है वो मिलेगी। इसके अलावा उसने बताया कि तीन लाख रुपए का उसने खुद का निजी बीमा करवा रखा है, तो कुल मिला के करीबन उनतालीस चालीस लाख रुपया पत्नी को मिल जाएगा और उस पत्नी की जो ज़िंदगी है वो आगे अच्छी चलेगी। तो इस तरीके से उसने अपने साले को विश्वास में लिया, कॉन्फिडेंस में लिया और उसने पूरी तरीके से ये जो प्लान था उसको अब अमली जामा पहना था, पहनाना था। एक मई की रात को करीबन साढ़े दस ग्यारह बजे ये जो चंद्रमोहन शर्मा था इसने ग्रेटर नोएडा के एक पेट्रोल पंप से करीबन तीन लीटर पेट्रोल ख़रीदा। पेट्रोल ख़रीदने के बाद ये इसने अपने साले को वहीं पे ग्रेटर नोएडा में अंसल प्लाजा मॉल है उसके पास में बुलाया और उसके बाद उसको बुलाने के बाद ये दोनों उस मेंटली अनस्टेबल आदमी के पास पहुँचे जिसकी निशानदेही या जिसकी पहचान चंद्रमोहन शर्मा ने काफ़ी दिन पहले से कर ली थी। उसको इन्होंने बहलाया फुसलाया और अपनी जो कार थी शेवरले एवियो कार जो थी उसमें बिठा लिया। उसको बिठाने के बाद इन दोनों ने उसको स्ट्रैंगुलेट किया, उसको मार डाला। उसके बाद ये दोनों जो थे पाई सेक्टर में पहुँचे सुनसान जगह पे और वहाँ पे इन्होंने ड्राइविंग सीट पे जो शख्स था जिसकी लाश, जिसकी हत्या ये लोग पहले कर चुके थे, उसकी लाश को ड्राइविंग सीट पे इन लोगों ने बिठा दिया, बेल्ट लगाई, सीट बेल्ट लगाई और उसके बाद तीन लीटर जो पेट्रोल था उसको कार के ऊपर डाला और उसमें आग लगा दी। तीन लीटर पेट्रोल तो कार के ऊपर से डाला था, कार के अंदर भी पेट्रोल था। तो इस तरीके से जो आ, आग लगाने के बाद ये लोग मौके से वहाँ से भाग गए। जो साला था उसने चंद्रमोहन शर्मा को परी चौक पे छोड़ा। परी चौक एक ग्रेटर नोएडा का कहा जाना चाहिए माइलस्टोन है। तो वहाँ से चंद्रमोहन शर्मा ने नई दिल्ली रेलवे स्टेशन के लिए बस पकड़ी और वहाँ से ये लोग ये बेंगलोर चला गया। इस बीच ये जो लड़की जो गायब हुई थी, जो इसकी प्रेमिका थी, उससे चंद्रमोहन शर्मा की लगातार बातचीत होती रहती थी और दोनों ने प्लान किया था और प्लान के मुताबिक ही चंद्रमोहन शर्मा 6 जून को वापस एक बार दिल्ली ग्रेटर नोएडा, दिल्ली आया और जो लड़की थी वो नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पे ही इनसे मिली और इन दोनों ने वापस बेंगलोर की जो टिकट थी वो ली और वापस ये लोग बेंगलोर आ गए। अब बेंगलोर आकर क्योंकि लड़क जो चंद्रमोहन शर्मा था वो तो दो मई से ही गायब था और वो दो मई को जब गायब हुआ था वहाँ से वो सीधा बेंगलोर पहुँचा और बेंगलोर में उसने होंडा में ही नौकरी तलाश ली और होंडा में ही नौकरी करने लग गया। और करीबन एक महीने बाद वो उस लड़की को भी अपने साथ ले आया जिससे, जिसके साथ वो रहना चाहता था, जिसके साथ उसका अफेयर था। लेकिन जब चंद्रमोहन शर्मा को नौकरी मिली तो वो नौकरी जो थी वो काफ़ी कम पैसों की थी। कम पैसों की थी, यानी इतनी कम पैसों की थी कि दोनों जो जो जिस तरीके के ख्वाब चंद्रमोहन शर्मा ने देखे थे या जिस तरीके के सपने उस लड़की ने देखे थे ऐश मौज के और खूब मज़े करने के, उस तरीके से जो तनख्वाह थी वो काफ़ी कम थी। तो कुछ दिन तो ये लोग जैसे लड़की सात जून को पहुँच गई, उसके बाद ये जून जुलाई में तो रहे, लेकिन दो महीने के अंदर ही चंद्रमोहन शर्मा को लगने लग गया कि मैं इस लड़की को अफोर्ड नहीं कर सकता कि लड़की की जो इच्छाएँ हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं और पैसे जो हैं उसके पास वो काफ़ी कम हैं। तो ऐसे में वो चाह रहा था कि किसी भी तरीके से इस लड़की को वापस इसके घर भेज दिया जाए, लेकिन लड़की जो थी वो घर जाने के लिए तैयार नहीं थी। इसी वजह से चंद्रमोहन शर्मा बार बार लड़की के घर वालों को फ़ोन कर रहा था कि आप आओ और इसको लेकर चले जाओ। तो पुलिस ने इस मामले में जो चंद्रमोहन शर्मा था उसको और उसके जो साला था उसको तो गिरफ़्तार कर लिया और पुलिस अभी तक उस जो जिस आदमी को इन लोगों ने, जो मेंटली अनस्टेबल आदमी था जिसको इन लोगों ने जलाया था, उसको उसकी पहचान पुलिस अभी तक नहीं कर पाई है। तो अभी तक ये जो मामला है वो कोर्ट में चल रहा था और उन 2019 में ही इसमें जो चंद्रमोहन शर्मा है इसको लाइफ इम्प्रिजनमेंट की आजीवन कारावास की सज़ा सुनाई गई है और फ़िलहाल ये जो अपनी ज़िंदगी है वो जेल के अंदर काट रहा है। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक नई वारदात के साथ। तब तक आप अपने लिए अपना ख्याल रखिए और देखिए कि जब तक ज़रूरी ना हो घर से बाहर न निकलें और कोरोना के जितने भी बचाव सरकार की तरफ से बताए गए या फिर डॉक्टरों की तरफ से बताए गए उन सभी का आप बिल्कुल पालन करें, क्योंकि एक बार अगर आप कोरोना से इन्फेक्टेड हो जाते हैं तो काफ़ी परेशानी न केवल आपको बल्कि आपके पूरे घर वालों को भी हो सकती है। तो अपना ख्याल रखिए और खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।